हेलो फ्रेंड्स, स्वाज़त है आप सभी का आपके अपने यूट्टूब चैनल जीके अपडेट टूडे में तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का पहला क्वेस्टन भारत का फ्लाइंग सीक किसे कहा जाता है? A. मिलका सिंग को B. मेजर ध्यान चंद्र को C. सर्चिन तेंदुकर को D. सर्दार भगा सिंग को राय चैनसर में जाएगा A. मिलका सिंग को चंद्र मामा पर उतरने वाला विश्टू का प्रत्वम वेक्तिक कौन है? A. मेजर यूरी गार्विन B. बिचेंदरी पाल C. नील आर्मे स्ट्रॉंग D. राके सर्वा राय चैनसर में जाएगा C. आर्ण नील आर्मे स्ट्रॉंग नीर गीरी परवत स्लिंग कला किस राज्ये में इस्थित है? A. आंद्रपरदेश में B. तमिल नाइडू में C. करनाटक में D. उत्राखंड में राय चैनसर हो जाएगा B. तमिल नाइडू में बादुपूर राष्टी अव्ध्यारन किस राज्ये में इस्थित है? A. मद्रपरदेश में B. राजस्थान में C. कुजिराट में D. करनाटक में राइट एंसर हो जाएगा D. करनाटक में कौन से फसल काली मिट्टी में उगाई जाती है? A. गन्ना B. कपास C. गेणी D. धान राइट एंसर हो जाएगा B. कपास अजन्ता की गुफाएं किस राज्ये में इस्थित है? A. महारा महाराश्थ में B. नाला लेंड में C. तेलगाना में D. पंजाब में राइट एंसर हो जाएगा A. महाराश्थ में पठनार आस्लेम का सम्बन्ध किस से है? A. महात्मा गांधी C. अरविंद गोस C. भगस सिंग D. विनुवा भावे राइट एंसर हो जाएगा D. बिनुवा भावे महात्मा गांधी जी की पत्नी का क्या नाम था? A. अरुना देवी B. सुरुसती जी C. कस्तुर्वा गांधी D. विमला देवी राइट एंसर हो जाएगा C. कस्तुर्वा गांधी भारत की सबसे बड़े गुरु G. किस राज्य में इस्तित है? A. अंजिपर्देश B. जम्मु कस्मीर C. गुजिराद D. पंजाब Right एंसर हो जाएगा B. जम्मु कस्मी सोम्नात मंदिर किस राज्य में इस्तित है? A. उडिशा B. उत्तरपरदेश C. उत्राखंड D. गुजिराद Right एंसर हो जाएगा D. गुजिराद उत्तरपरदेश के किस जीले की सीमा अंतरास्ट्रे सीमा से लगती है? A. प्रयागराज B. लखनव C. बहर्राइच D. जैनपूर Right एंसर हो जाएगा C. बहर्राइच National School of Drama कहां परिस्तित है? A. गुबनेश्वर में B. भुपाल में C. हैदराबाद में D. नई दिल्ली में Right एंसर हो जाएगाड़ी D. नई दिल्ली में प्रथम भार्थी वितायोग की अस्थापना किस बर्स होई थी? A. बर्स उनिस्सो उन्चास में B. बर्स उनिस्सो इकावन में C. उनिस्सो पचपन में D. बर्स उनिस्सो अन्ठावन में राइट एंसर हो जाएगा बर्स B. बर्स उन्हीं सोई काबन में आमेर के कीले का निर्मान किसने करवाया था? A. जहांगीर ने B. महराना परताप जी ने C. रानी लच्मी बाई ने D. राजा मान सिंग जी ने राइट एंसर हो जाएगा D. राजा मान सिंग जी ने भारत के किस राजी को फलो की डालिया कहा जाता है? A. करनाटक को B. मेगाले को D. हिमाचर पर्दिश को D. राजस्थान को राइट एंसर हो जाएगा C. माचर पर्दिश को डूपते सूरज का देश किसे कहा जाता है? A. ब्रिटेन को B. रूस को C. जापान को D. फिनलैंड को राइट एंसर हो जाएगा A. ब्रिटेन को बांगलादेश की अस्थापना किस फर्स होई थे? A. 1968 में B. 1970 में C. 1972 में D. 1972 में राइट एंसर हो जाएगा C. 1971 में ताज महल का सिल्प कार्ब कहां का निवासी था? A. इटली B. फ्रांस C. मिस्ट D. तुर्की राइट एंसर हो जाएगा A. इटली जहागीर महल कहां परिस्थित है? A. दिल्ली में B. राहूल में C. उरंगाबाद में D. आगरा में राइट एंसर हो जाएगा D. आगरा में आगरा की मूती महजीत का निर्मान किसने करवाया था? A. अकवर ने B. जहागीर में C. साज जहाने D. बावर ने राइट एंसर हो जाएगा D. जहागीर ले